किि अपरेंट सिस्टम होता क्या है क्या होता ओपरेंट सिस्टम। क्या, क्या दूतरीके से खनब्लाइब Speed और दूसरा क्या था ट्रिप्टो वो प्रेंट जो है दो त्री के से फोर्म होता है लैक प्लस ट्रिप्टो फैन लैक क्या था उसके अंदर इंडूसर था यानि कि इंडूसीबल वो ट्रिप्टो फैन क्या था रिप्रेसर तो lag जो प्रेंथा यानि lactose जो प्रेंथा क्या था वो हम पहले कर चुके है कि जब lactose की formation होती है तो या फिर lactose वहां पर present होता है तो वो on हो जाता है और अगर lactose नहीं होता तो वो off हो जाता है लेकिन ये क्या है इसके just opposite हो कि अगर triptofen present है तो ये off हो जाता है और अगर tiptofen absent है तो on हो जाता है यानि कि tiptofen क्या करता है अपने आप में एक inhibition का वरक करता है अपने आप को ही repress करता है क्योंकि जब ये present होता है तो system को बंद कर देता है तो इस वज़ाए से इसको बोलते हैं repressor ये normally क्या होता है normally own रहेगा यानि कि normally amount जब इसकी रहेगी तो ये almost own रहता है कुन से वाला tiptofen बट जब इसकी amount ज़ादा हो जाती है तो ये repress हो जाता है या फिर off हो जाता है क्यों तो ये क्या होता है can be turned off when tryptofen amount is increased जब ज़ादा हो जाएगी तो ये क्या हो जाता है और नॉर्मल रहेगी तो ये क्या हो जाता है तो सबसे पहले हम इसकी structure देखेंगे कि इसकी structure में होता क्या फिर हम देखेंगे कि कैसे ये own हो जाता है और off हो जाता है सबसे पहले इसके अंदर आता P, then R, next is also P, then O, and E, D, C, B, and A देखो, हमने लेक में पहले करच के उसके अंदर क्या थे? त्री स्ट्रक्चल जीन थे, जब कि ट्रेप्टोफेन के अंदर क्या है? पांस स्ट्रक्चल जीन है, तो पांस स्ट्रक्चल कुन से? E, D, C, B, A, A, B, C, D, E को हमने अपोजिट करके लिख दिया है, यहाँ पर ठीक है? तो यहाँ पर जो P है, वो किसको रिपरजेट करता है? यहाँ पर परमोटर को तो परमोटर क्या होता है? कि किसी भी प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए यहाँ पर RNA polymerase बाइंड होता है, या फिर यह पूस करता है किसी भी यहाँ पर functioning को start होने के लिए. तो यहाँ का function क्या है? कि RNA polymerase आकरके बाइंड करेगा और प्रोसेस को स्टार्ट करवाएगा. स्टार्ट किसके? नेक्स इसके है क्या? रिप्रेसिबल जीन. या फिर हम कहते हैं इसको regulatory gene. यह जो regulatory gene है, तो यहाँ पर जब RNA polymerase बाइंड किया है, तो इस regulatory gene को यहाँ पर transcribe करवाएगा. तो यह regulatory gene जब transcription होगा इसके अंदर, तो किसकी formation करेगा यह, obviously transcription के अंदर हम पड़ चुके हैं, DNA से किसकी formation होगी? MRNA की. MRNA क्या करेगा? Translate हुएगा यहाँ पर. Translation process के बाद में किसकी formation होगी? यहाँ पर proteins की, जो normally हम translation और transcription के अंदर क्या था? वहीं protein. अब हम यहाँ पर protein किससे form हुआ है? regulatory gene से. तो यहाँ पर जो protein होगा, वो भी एक अलग तरीके का protein होगा. तो यहाँ पर एक special protein की formation होगी? तो special protein क्या होता है? अपो protein. यहाँ फिर हम कह सकते हैं उसको अपो repressor. अपो repressor या अपो protein क्या होते है? जो present होते है, inactive form के अंदर. तो यहाँ पर यह क्या है? inactive form के अंदर present है. यहाँ पर active form के अंदर नहीं है. तो active form के अंदर नहीं है, तो यहाँ पर यह regulation का वर्क भी नहीं करने पाता है. जो regulatory function होता है, वो नहीं करने पाएगा. next यहाँ पर peak, पहले polymerase जिसके bind क्या था, promotor वो था. next फिर से यहाँ पर RNA polymerase bind करता है. दूसरे इसके साथ में, क्या? promotor के साथ में. promotor यहाँ पर भी था और promotor यहाँ पर भी है. दोनों promotor हैं, दोनों के साथ में RNA polymerase bind करता है. अब यहाँ वाला RNA polymerase यहाँ पर जब promotor के साथ bind करता है, वो यहाँ के structural gene को transcribe करेगा अब ये वाला जो region है O represent करता है यहाँ पर operator region को obviously operator region क्या करता है क्या functioning होती है कि regulator gene इसके साथ में आगर के bind कर देते हैं और ये एक checkpoint की थरह वरक करता है अगर ये active हुआ यहाँ से तो क्या कर देता है जितने भी ये structural gene है structural gene कितने हिटरेक्टिव फैन के अंदर पांच तो उनको ये transcribe नहीं होने देता है अगर ये active form के अंदर है अपो रिप्रेसर एंजाइब प्रोटीन तो यहाँ पर ये इनको transcribe नहीं होने पाता है अब यहाँ पर क्या है operator के साथ में ये inactive form में है तो ये bind नहीं करने पाता है तो operator कोई भी checkpoint यहाँ पर create नहीं करता है और process को smoothly चलने देता ये RNA polymerage यहाँ पर पांचो जो भी structure gene है उनको transcribe कर देता है तो यहाँ पर obviously पहले क्या होगा transcription transcription किसका जो EDCBA gene है उनका पांचो का transcription होकर कि क्या होगा mRNA की formation mRNA क्या करेगा translate करेगा और किसकी formation करेगा एक protein की formation करेगा protein यहाँ पर जो form होता है वो भी special protein होता है और उसको हम बोलेंगे tryptophan synthetase एक special protein की formation होती है यह tryptophan synthetase क्या है यह नाम से indicate हो रहा synthetase यानि की help करेगा in this synthesis किसकी synthesis के अंदर जो tryptophan है उसकी synthesis में help करेगा तो यहाँ पर क्या है कि जैसे कि tryptophan कैसे form होता है कि माना कि यहाँ वाले यह जो structural gene है तो यहाँ पर tryptophan synthetase तो मिल गया आप tryptophan form किससे होगा तो यह क्या होता कि इसके अंदर जो भी हम raw material लिया जाता है जो food की requirement होती जो raw amount के अंदर लिया जाता है तो यहाँ पर जो भी raw material होगा raw material से formation होगी tryptophan की जो normally हम जिसके लिए कर रहे हैं tryptophan की formation तो यहाँ से raw material से tryptophan convert होने के लिए special protein या enzyme की requirement रहेगी और वो क्या होगा tryptophan synthetase तो यहाँ से जो भी raw material इसके दोबरा ingest गया जाता है तो tryptophan synthetase की help से tryptophan के अंदर convert हो जाता है अब यह क्या था कि हमने पहले कहा था कि normally on ही रहता है जो tryptophan open होता है but जब high amount हो जाती है tryptophan की तो यह क्या कर जाता है off हो जाता है तो इसके अंदर यह क्या रहता है कि normally on रहता है ठीक but if increase in amount of tryptophan then it becomes off अब यह off कैसे रहेगा तो उसके अंदर क्या है कि हम दो बारा से इसकी जो structure है उसको यहां से दो बारा से draw करेंगे draw में same structure रहेगी यहां पर सबसे पहले क्या था P promoter regulatory gene next again is promoter operator structural gene कौन से E, D, C, B and A यह है structure अब यहां पर promoter पे क्या कर गया RNA polymerase bind कर गया bind करके किसकी formation करेगा यह जो regulatory protein है उसकी बट यहां पर regulatory protein क्या था वो था inactive form के अंदर या फिर aporipressor था यह inactive form के अंदर था same यही process complete दो बारा से इसके अंदर होगी क्योंकि यह जो RNA polymerase यहां पर promoter से bind किया same वही process को follow करता है चीक है तो यहां वाले region के अंदर अब मैंने क्या कहा था कि tryptophan अगर increase है tryptophan increase कैसे की माना की body को requirement है 50 tryptophan की और formation उसके अंदर हो रही है 55 की हो गई तो यह extra हो गई यह extra 5 क्या कर देते हैं यहां पर जो भी extra tryptophan है वो आ करके इसके साथ में bind कर देते हैं body की growth के लिए continuously यहां पर जो tryptophan है उनकी requirement रहती है लेकिन ज़्यादा हो जाते हैं तो वो access amount में है तो उनकी requirement नहीं एक specific amount की ज़रूरत होती है उसको अपनी functioning को करने के लिए body को तो यहां पर जो extra tryptophan थे की 50 से 55 की formation होई थी तो 55 से 50 की जरूरत थी 55 वहां perform हो गए तो extra कितने हुए 5 तो 5 जो extra है यहां पर जो inactive protein था उसके साथ में आ करके bind कर गए और आ करके bind जब करते हैं तो यह जो inactive जो protein था वो active protein के अंदर convert हो जाता है और वो active protein कौन सा था repressor protein obviously यहां पर regulatory gene है तो regulatory gene किसकी formation करेगा जो repressor protein है उन्हीं की formation करेगा translation process के बाद में तो इससे क्या होता है यह जो repressor protein है यहां पर active form के अंदर है active form के अंदर है तो यह क्या कर जाता है यहां पर active form के अंदर है तो regulatory जो protein होते हैं यहां on the operator के साथ में हमेशा by कर देते निए ठीक है तो यहां पर जैसे ही आ करके polymerase बाइंड करेगा तो यहां पर जया पॉइंट क्रिए नहीं जाएगे यह प्रोसेस को यहां पर कर देगा क्योंकि यहां पर रस्ता आगे ब्लोक हो चुका है क्योंकि यहां पर repressor active protein यहाँ पर join कर चुके है operator के साथ में तो यह जो structure gene है वो transcribe नहीं होंगे तो इस तरीके से क्या हो जाता है कि यहाँ पर कोई भी operator यहाँ पर block हो चुका है और block हो करके no transcription transcription किसका नहीं होता tryptophan का क्योंकि अगर यहाँ पर operator block नहीं हुआ था पहले तो transcription हो रहा था structure gene का उन्होंने क्या किया था एक ऐसे protein enzyme की formation की थी जो tryptophan को बनाने के लिए responsible था उसकी formation में help कर रहा था बट यहाँ पर protein की formation नहीं होई तो tryptophan कैसे form होएगा नहीं होएगा तो tryptophan यहाँ पर नहीं form होने पाता है अब यह तो बात थी कि माना की क्या होगा कि tryptophan वहाँ पर ज्यादा amount में है तो वो off हो गया ओफ होने के बाद हम यह कहेंगे कि वहाँ पर तो फिर ज्यादा amount में ही रहेंगे दोबारा से own होने नहीं पाएगा तो ऐसा नहीं है इसके अंदर क्या है दोबारा से own कब होगा यह दोबारा से own होने के लिए क्या होगा माना कि यहाँ पर 50 tryptophan की requirement थी लेकिन हो कितने गई है 55 अब बोडी को continuously क्या है tryptophan की requirement है अपनी growth के लिए तो यहाँ यहाँ पर यह जो tryptophan form हो रहे दीरे दीरे बोडी इनको consume करना start करेगी उनको leg intake करेगी तो यहाँ पर माना कि 50 में से 5 negative तो कितने हो गई 45 माना कि 5 tryptophan यूज कर ली है बोडी ने जो 50 की formation होई थी तो यहाँ पर 5 क्या थी यह इसको stop किये भूए थी ठीक है तो यहाँ पर 45 रह गए अब बोडी को कितने की जरूरत थी 50 की तो यहाँ से 5 जो extra थे वो 5 आकर कि इसके साथ में join कर गए तो दोबारा से कितने हो गए 50 हो गए यहाँ पर तो plus 5 थे extra 5 थे तो दोबारा से जब 50 हो गए तो requirement ही 50 की थी तो दोबारा से क्या हो जाता है कि tryptophan own हो जाता है तो इस तरीके से क्या है कि यह एक repressible open system है कि जब खुद को ही यह inhibit करता है खुद को कैसे कि tryptophan जब जादा हो गए तो अपने आपको ही tryptophan open था उसको ही बंद कर दिया इसने तो यह एक repressible है open system तो लेक्टोज जो open था वो क्या था inducible और यह क्या है repressible तो इस तरीके से यह दोबारा से जैसे ही 50 के amount ही दोबारा से tryptophan जो open system था दोबारा से start हो जाता है जैसे ही दोबारा से increase होती है access amount में tryptophan की formation हो जाती है तो यह उस रस्ते को बंद कर देता है ताकि उसके अंदर body के अंदर एक maintenance बनी रहे और उसकी जो requirement है वो एक easy way से complete होती जाए